अगर आपको एक ही ड्रिप है और एक ही ड्रिप में सारे injection लगाना है तो एक रामबाण उपाय है, एक तरीका है, आपकी ड्रिप भी नहीं फटेगी और आपका एक बोतल में काम भी चल जाएगा। साथियों, आप एक ड्रिप में इतने सारे injection मिला देते हैं, डेक्सा मिला दिया, न्यूरोकाइंड मिला दिया, सब कुछ मिला देते हैं और बोतल फट जाती है और बोतल फटने से फिर पशु तुरंत मर जाता है। ऐसा कई बार केसों में होता है। आज ये सारी डाउट आपके मैं क्लियर कर दूंगा, आप कौन सा injection मिलाएंगे तो क्या होगा, कौन सा injection मिलाएंगे तो पशु की मौत हो जाएगी, या कौन से कौन से injection आप ड्रिप में मिला सकते हैं, संपूर्ण जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, यूँ तो हम ड्रिप में केवल वही injection मिलाते हैं जिनको हम आईवी रूट द्वारा लगाते हैं, जिनको हम इंट्रावीनस लगाते हैं, जिनको हम डायरेक्टली ब्लड में लगा सकते हैं, केवल वही injection हमें बोतल में यानी आईवी रूट द्वारा पशु को लगाने चाहिए। हमें ऐसा नहीं कि जो injection सबकट लगाना है, जो injection सबकट लगाने का आता है, जो injection मांस में लगाने का आता है, जो injection आईएम लगाने का आता है, उसको कभी भी आप भूल कर भी ड्रिप में मत चढ़ाना। आप अब हर कंपनी हर injection के ऊपर उसके तीनों रूट लिख के देती है कि ये injection किस रूट से लगाना है, इसको केवल आईवी लगा सकते हैं, इसको केवल आईएम लगा सकते हैं, संपूर्ण जानकारी उस injection के ऊपर रहती है। लेकिन फिर भी ये वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि उसके ऊपर यह जानकारी नहीं रहती है कि इस injection को साथ क्या डेक्सा को साथ न्यूरोकाइंड के साथ मिला सकते हैं। यह जानकारी आपको उस injection के ऊपर कहीं भी नहीं मिलेगी, यह मिलेगी सिर्फ हमारे इस चैनल पे और हमारे इस वीडियो में। साथियों, पशु मरता कब है और बोतल फटती कैसे है, सबसे पहले ये जान लीजिए कि आप ऐसे कौन से injection है जिनको एक साथ मिला देंगे तो बोतल फट जाएगी। अब मान लीजिए आप किसी भी डिजीज़ का इलाज कर रहे हैं, आपने आईवी फ्लूइड लगाया, आपने केवल एक बोतल लगाई है, एक बोतल में आपने मिलाया ट्राइबियो, टोनोफॉस्फेन, न्यूरोकाइंड मिलाया, साथ ही साथ डेक्सा मिला दिया, साथ ही साथ इनरो मिला दिया और साथ ही साथ एट्रोपिन मिला दिया। तो इसका मतलब है कि डेंजर, खतरा। क्या आपने उस पशु को बोतल आईवी रूट से उसको बी कॉम्प्लेक्स यानी जो भी विटामिन के injection नहीं लगाए, आपने उसकी इम्यूनिटी नहीं बढ़ाई, आपने उसकी ताकत को नहीं बढ़ाया, आपने उसकी ताकत को ख़त्म कर दिया, आपने उसके शरीर में जहर भर दिया है। अगर इतने सारे injection आप एक साथ एक ड्रिप में twenty twenty M L, fifty fifty M L, ये सारे एक एक ड्रिप में अगर आप लगाते हैं तो फिर पशु मरेगा नहीं तो बचेगा। तो आपको क्या करना है, जो injection आते हुए मैं आपको बता दूं, आप ट्राइब्यूएट, Dexona, टोनोफॉस्फेन और न्यूरोकाइंड, ये चार injection आप एक ड्रिप में बिल्कुल मिला सकते हैं, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। लेकिन खासकर आप इनकी मात्रा का बिल्कुल ध्यान रखें। ऐसा नहीं कि आप 20 एम एल टोनोफॉस्फेन मिला दिया, 20 एम एल ट्राइब्यूएट मिला दिया, यह खतरा हो सकता है। आप एक ड्रिप में 5 एम एल ट्राइब्यूएट, 5 एम एल टोनोफॉस्फेन और 5 एम एल आप वहाँ पर न्यूरोकाइंड मिला सकते हैं, लेकिन जहाँ तक हो वहाँ तक उसको अलग अलग करें, यानी एक ड्रिप में केवल दो ही injection लगाए। अगर आपके पास ड्रिप नहीं है तब आप लगाए, लेकिन उसकी मात्रा को कम कर दे, आप लगाए लेकिन उसकी मात्रा को कम कर दे, फिर चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। फटते कैसे injection, जो injection आईएम का अगर आप आईवी लगा देंगे तो फिर बोतल फट जाएगी। लेकिन कभी कभी ये भी होता है कि हम आईवी रूट वाले सारे injection अगर एक में मिला दे तो फट जाते हैं।
मान लीजिए आपने लिया है एट्रोपिन और Dexona, ये आपने मिलाया तो कभी कभी रिएक्शन क्रिया प्रतिक्रिया हो रही थी और ये दोनों injection भी फट सकते हैं आपस में, इनमें क्रिया हो सकती है। तो आपको क्या करना, अगर आपको एक ही ड्रिप है और एक ही ड्रिप में सारे injection लगाना है तो एक रामबाण उपाय है, एक तरीका है, आपकी ड्रिप भी नहीं फटेगी और आपका एक बोतल में काम भी चल जाएगा। वो तरीका क्या है, मान लीजिए आपने एक डेक्सट्रोज बोतल लगाई पशु को, उस डेक्सट्रोज बोतल में आपने एक injection लगा दिया, ट्राइब्यूएट एक injection लगा दिया टोनोफॉस्फेन। अब आपके तीन injection और लगाने आपको, एक लगाना है एट्रोपिन लगाने के सोच रहे हैं आप, या आप कोई सा भी एक एंटीबायोटिक आईवी करना चाहते हैं, या आप इसके अलावा और जो भी कोई injection आपके मन में हो जो आपको चाहते हो लगाना, अगर अदरवाइज और दूसरे भी injection आप एक साथ लगाना चाहते हो तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। कौन सा तरीका, आपने दो injection उस सीधे आईवी बोतल में डाल दिया, उस बोतल में अब बचे injection आप उसको मिक्स कर ले, injection को निडल से सिरिंज में भर ले, और जो रबर रहता है, जो आपको स्क्रीन पर रबर देख रहा है, जो आईवी सेट होता है, आईवी सेट की जो रबर है उस रबर में आपको डायरेक्टली आईवी कर देना है। तो आपका आईवी भी हो जाएगा, आप धीरे धीरे आईवी कर दे, आईवी भी हो जाएगा, बोतल भी नहीं फटेगी और पूरा injection आपका लग जाएगा। आया कुछ समझ में? क्या करना है, जो injection बच रहे हैं, मान लीजिए जो injection नहीं फट रहे लेकिन हमें नहीं नहीं चढ़ाना उसके साथ, जाड़ा गोल हो जाएगा, अगर गोल जाड़ा हो जाएगा तो पशु का ब्लड में ब्लड भी जाड़ा होगा और पशु घबराहट होगी, घबराहट की कई कई बार पशु शौक में भी चला जाता है। इसीलिए हम इतने सारे injection एक साथ नहीं डालें और बोतल को नहीं फटे, जब बोतल नहीं फटेगी तो पशु भी नहीं मरेंगे। तो आप क्या करें कि उस जो रबर है उस रबर में डायरेक्टली आईवी कर दे, रबर में रबर में आप चाहे कितने भी injection आईवी कर दे, स्लो स्लो आईवी लगा दे, कोई सा भी injection आप डायरेक्टली आईवी कर सकते हैं और बोतल में फटने से आप बचा सकते हैं और कितने भी injection आप एक साथ आईवी भी कर सकते हैं। तो ये यूनिक तरीका आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर देगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।